अगर आप हिंदी website बनाने की सोच रहे हैं या फिर बना चुके हो और आपको ये समझ नहीं आ रहा हम कौन से keywords यूज करें और किस पे आर्टिकल लिखे, तो आज का video आपके लिए है। पर उससे पहले अगर आपने channel सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और welcome है आपका techno vedant channel में। आज मैं प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि हिंदी keywords में भी लाखों का ट्रैफिक आता है और अगर आप उन keywords को यूज करेंगे तो उसका बेनिफिट तो मिलेगा, प्लस उसको गूगल में रैंक करना बहुत ईजी है क्योंकि उसकी कीवर्ड डिफिकल्टी बहुत कम है। सबसे पहला हमारा कीवर्ड है हिंदी वर्णमाला। आप देखेंगे कीवर्ड डिफिकल्टी सिर्फ वन है और तीन लाख के आसपास का इसका ट्रैफिक है, जिसमें से ट्रैफिक पोटेंशियल डेढ़ लाख से ज्यादा है और क्लिक्स इसमें एक लाख चालीस हजार आते हैं। सीपीसी भी इंडिया के हिसाब से आपको अच्छा मिलेगा। कीवर्ड डिफिकल्टी एक का मतलब है कि बहुत जल्दी रैंक करना। और फ्रेंड्स, अगर आप एक अच्छा और यूनिक आर्टिकल लिखेंगे तो हो सकता है हफ्ते दस दिन के अंदर आपकी website गूगल में रैंक कर जाए। नीचे आपको और भी keywords मिलेंगे। व्यू ऑल पे मैंने क्लिक करा, यहाँ पे मुझे कोई भी फिल्टर लगाने की जरूरत नहीं है। सोलह सौ कीवर्ड में पांच लाख से ज्यादा का ट्रैफिक आता है। आप देखेंगे मंथली सर्च वॉल्यूम कितना आ रहा है, global search volume, traffic potential, CPC भी अच्छा मिलेगा। कुछ ऐसे keywords है जिनका ट्रैफिक भी अच्छा है, ग्लोबल वॉल्यूम भी अच्छा है, ट्रैफिक पोटेंशियल भी अच्छा है, कीवर्ड डिफिकल्टी बहुत कम है, पर सीपीसी उसमें जीरो है। पर मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा सीपीसी जीरो होने के बावजूद भी ऐसे keywords को यूज करें क्योंकि उनके अंदर ट्रैफिक बहुत अच्छा आता है। और इसके अंदर आप क्वेश्चंस को भी यूज कर सकते हैं। अब वो क्वेश्चंस कैसे यूज करेंगे वो मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। अब चलते हैं अपने सेकंड कीवर्ड की तरफ। सेकंड कीवर्ड है हिंदी अल्फाबेट। आप देखेंगे कीवर्ड डिफिकल्टी ट्वेल्व है, दो लाख सत्ताईस हजार का ट्रैफिक है, जिसमें से सिक्सटी टू थाउजेंड की इसकी ट्रैफिक पोटेंशियल है, पर क्लिक्स एक लाख से ज्यादा आते हैं और सीपीसी इसमें काफी अच्छा मिलेगा। मैक्सिमम जितना भी ट्रैफिक आ रहा है वो इंडिया से आ रहा है और जो हमारा पहले वाला कीवर्ड था उसमें भी मैक्सिमम ट्रैफिक इंडिया से आ रहा है। अब यहाँ पे नीचे व्यू ऑल लिखा है, इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा और इधर भी मुझे कोई भी फिल्टर लगाने की जरूरत नहीं है। वॉल्यूम देख सकते हैं, ग्लोबल वॉल्यूम भी कितना अच्छा है, ट्रैफिक पोटेंशियल और सीपीसी। सीपीसी ना होने के बावजूद भी इन keywords को यूज करें। अगर आपके पास ये वाला टूल है तो यहाँ से आपको बहुत सारी ऑप्शंस मिल सकती है, क्वेश्चंस का आइडिया मिल जाएगा और कौन-कौन से इससे रिलेटेड कीवर्ड रैंक कर रहे हैं। लिस्ट बहुत नीचे तक है, आपको इसमें फिल्टर भी मिल जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसके अंदर ट्रैफिक आपको पाँच सौ से ज्यादा मिले तो यहाँ पे आपने सिर्फ पाँच सौ टाइप करके अप्लाई कर देना है और आप देखेंगे बासठ ऐसे मेरे पास keywords आ गए जिसमें three lakh fifty nine thousand का ट्रैफिक आ रहा है। अगर यहाँ से इस फिल्टर को मैं रिमूव कर दूंगा तो मेरे पास उन्नीस सौ चालीस keywords की लिस्ट है। इनके क्वेश्चंस के बारे में तो मैं आपको बताऊंगा अगर आपके पास ये वाला टूल नहीं है। प्लस मैं एक चीज और बताऊंगा कि हिंदी एक अलग वर्ड है और वर्णमाला एक अलग वर्ड है। इन दोनों में भी अगर आपकी website रैंक कर जाए तो कितना चमत्कार होने वाला है। एनीवेज, चलते हैं थर्ड कीवर्ड की तरफ। थर्ड कीवर्ड है Hindi letters. Keyword difficulty six, one lakh ninety one thousand का ट्रैफिक है, ट्रैफिक पोटेंशियल इसके अंदर 62,000 की है और 82,000 क्लिक्स आते हैं। सीपीसी अच्छा मिल रहा है इंडिया के अकॉर्डिंगली, मैक्सिमम ट्रैफिक इंडिया से आ रहा है। व्यू ऑल पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे भी मुझे किसी भी तरह का कोई फिल्टर लगाने की जरूरत नहीं है। काफी अच्छे आपको वॉल्यूम मिलेगा, global volume, traffic potential, CPC, ये सारी चीजें आपको बहुत अच्छी मिलने वाली है। और यहाँ पे आप देखेंगे सिंगल सिंगल वर्ड्स पे भी अगर आपकी website रैंक कर गई आने वाले कुछ सालों में तो आपकी website में कितना अच्छा ट्रैफिक आ सकता है। पर अभी दो इंपॉर्टेंट चीजें रह गई है, क्वेश्चंस और प्लस हिंदी और वर्णमाला में कितना ट्रैफिक आता है। उससे पहले एक लास्ट कीवर्ड रह गया, आपके साथ मैं वो भी शेयर करना चाहता हूँ। लास्ट कीवर्ड है वर्णमाला इन हिंदी। कीवर्ड डिफिकल्टी इसकी टू है और कुछ ही सेकंड पहले मैंने जितने भी keywords हैं उनको अपडेट करा है। आप चाहे तो यहाँ से प्रूफ देख सकते हैं। पहले मैं अपडेट करता हूं, उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करता हूं। हमारा जो फोर्थ कीवर्ड है उसमें कीवर्ड डिफिकल्टी कम है, जो बहुत इजीली आप रैंक कर सकते हैं। छत्तीस हजार का ट्रैफिक है जिसमें ट्रैफिक पोटेंशियल डेढ़ लाख से ज्यादा है और 50% इसके अंदर क्लिक्स आते हैं। सीपीसी भी आपको अच्छा मिलेगा। मैक्सिमम ट्रैफिक इंडिया से है। व्यू ऑल पे मैंने क्लिक करा और 271 keywords में 56,000 का आपको ट्रैफिक मिलेगा। ये हेल्पिंग keywords की तरह आप इसे यूज कर सकते हैं अपने आर्टिकल के अंदर टाइटल H1 H2 tag में, जिससे आपको इस कीवर्ड का भी ट्रैफिक मिले। मैंने जो आपको keywords बताया उसमें हिंदी और वर्णमाला दोनों आ रहे हैं। अगर एक सिंगल सिंगल वर्ड पे भी आने वाले कुछ महीनों या कुछ साल के अंदर आपकी website रैंक कर जाएगी तो उसका क्या बेनिफिट मिलेगा, अब मैं आपको वो दिखाता हूँ। आप देखेंगे वर्णमाला में अगर आपकी website रैंक कर जाए, कीवर्ड डिफिकल्टी जिसकी जीरो है और 52,000 तक का इसके अंदर ट्रैफिक आता है और ट्रैफिक पोटेंशियल लगभग डेढ़ लाख की है, तीन गुना आपको इसका ट्रैफिक मिलेगा अगर एक सिंगल कीवर्ड पे आपकी website रैंक हो जाए, जिसमें सीपीसी भी आपको अच्छा मिलेगा, क्लिक्स भी आपको अच्छे आ रहे हैं। और ठीक ऐसे ही अगर हिंदी वर्ड पे आपकी website रैंक हो जाएगी, कीवर्ड डिफिकल्टी बहुत ज्यादा है, पर बहुत ज्यादा होने का मतलब ये नहीं होता कि आप उसे कभी अचीव नहीं कर पाएंगे। अगर आप गूगल में हिंदी लिखेंगे तो कोई ना कोई website तो टॉप में आएगी, उसने कभी ना कभी तो स्टार्ट करा होगा। अगर वो भी ये सोच ले कि ये पॉसिबल नहीं है तो वो शायद फर्स्ट में ना आ पाती। आप इन keywords को भी ले सकते हैं अगर आप लेना चाहते हैं तो। बाकी 2.3 मिलियन का ट्रैफिक आ रहा है जो मैक्सिमम इंडिया से आ रहा है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि आप क्वेश्चंस भी ले सकते हैं अगर आपके पास ये वाला टूल नहीं है। फ्री में क्वेश्चंस मिलेंगे, बस आपके पास कीवर्ड होना चाहिए और कीवर्ड मैं आपको बता चुका हूं। अब क्वेश्चंस कहां से मिलेंगे मैं आपको वो भी बता देता हूं। फॉर एग्जाम्पल हमारा सबसे पहला कीवर्ड था हिंदी वर्णमाला। यहां से आपने इसे गूगल में सर्च करना है, पेज को थोड़ा सा नीचे करना है तो यहां से आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। ये सारे क्वेश्चंस हिंदी में लिखे हुए हैं, आप इनको इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। इंग्लिश को यूज करेंगे तो उसमें भी ऑटोमेटिकली ये हिंदी को सर्च करेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा हिंदी वर्णमाला, लिखा मैंने इसको इंग्लिश में, पर आप देखेंगे इसने हिंदी के क्वेश्चंस भी मुझे निकाल के दे दिए। आपको इस तरीके से अपना टाइटल लिखना है जिसके अंदर इंग्लिश भी आ रही है और हिंदी भी आ रही है। इन क्वेश्चंस को यूज करके आप H1, H2, H3 के टैग्स क्रिएट कर सकते हैं। keywords को अपने एच वन के टैग के अंदर ऐड करें, प्लस अपने आर्टिकल में भी ऐड करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।